स्वागत है आपका अपने चैनल Pharmacy Gyan पर। आज मैं आपको radioactivity के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराऊंगा जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। radioactivity में मैं सिर्फ तीन क्वेश्चन कराऊंगा, इससे बाहर आपके फार्मेसी एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आने वाला है। इसीलिए इन तीन क्वेश्चनों को आपको समझना बेहद ज़रूरी है। मैं पूरी मेहनत करूंगा कि आपको ये तीनों क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए, क्योंकि आपको पास कराने की गारंटी मेरी है। इसीलिए लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करके अपना प्यार मुझे देते रहें और अपने दोस्तों के बीच इस सारे नोट्स को जरूर शेयर करें। चलिए शुरुआत करते हैं radioactivity के पहले क्वेश्चन से, जो यह है कि define radioactivity, give the type of radioactivity. यानी radioactivity को आपको डिफाइन करना है और इसके टाइप्स के बारे में आपको बताना है। तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि radioactive element होते क्या है। पीरियोडिक टेबल जो आपने क्लास टेन में पढ़ा था, तो क्लास टेन में जब आप 89 से जैसे जैसे एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं तो उनका न्यूक्लियस भारी होता जाता है। न्यूक्लियस भारी होने का कारण क्या है कि उनके जो प्रोटॉन है वो भारी होने लगते हैं और जिसके चलते उनके न्यूट्रो, न्यूक्लियस के अंदर मौजूद प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो है उनकी संख्या लगातार बढ़ती है, जिसके चलते हुए अपने आप को अनस्टेबल फील करने लगते हैं। इसीलिए 89 के बाद वाले जितने भी तत्व हैं मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में, वो अपने अंदर से तीन किरणें निकालते हैं, अल्फा, बीटा और गामा। ये किरणें इसलिए निकालते हैं ताकि वो अपने एटम को स्टेबल करके रख सके, अपने न्यूक्लियस को कंट्रोल करके रख सके। इसीलिए ऐसे पदार्थ जो अपने अंदर से alpha, beta, gamma radiation को निकालते हैं उसे हम लोग radioactivity element या सब्सटेंस कहते हैं। आते हैं इसके डेफिनेशन से। Radioactivity is a spontaneous and continuous emission of alpha, beta, gamma radiation from the substances. यानी ऐसे सब्सटेंस जिनसे alpha, beta, gamma radiation निकलता है उसे radioactive element कहा जाता है। आइए बात करते हैं इसके टाइप्स की। तो इसके जो टाइप्स है वो दो प्रकार के हैं, एक है नॉर्मल radioactivity और दूसरा है artificial radioactivity. Normal radioactivity की बात की जाए तो it is observe spontaneously and continuously without any external factor, यानी बिना किसी बाहरी पदार्थ के या बिना किसी बाहरी एफर्ट के जब कोई पदार्थ अपने अंदर से लगातार रेडिएशन किरणें निकाल रहा है, यानी alpha, beta, gamma किरणें निकाल रहा है, उसे नॉर्मल radioactivity कहते हैं। इसके एग्जाम्पल है रेडियम 226 और आयोडीन 131। अब बात करते हैं आर्टिफिशियल radioactivity के बारे में। तो आर्टिफिशियल radioactivity यह है कि it is a called induced radioactivity and produced by bombardment of high velocity of particle on an element. यानी कि ऐसे एलिमेंट जो बाहरी रूप से बम्बार्टमेंट कराने के कारण, यानी कि हाई वेलोसिटी पार्टिकल उनके ऊपर गिराने के कारण उनके अंदर से अल्फा, बीटा और गामा radiation निकलता है, उसे आर्टिफिशियल radioactivity कहते हैं। ठीक है, तो इसके एग्जाम्पल हैं जैसे bombardment of alpha particle on nitrogen. अगर आप नाइट्रोजन पे अल्फा पार्टिकल का बम्बार्डमेंट करेंगे तो ये रेडियो एक्टिव ऑक्सीजन में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अब बात करते हैं हमारे दूसरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो कई बार एग्जाम में पूछा गया है। Define the term isotope, isobar, isotone, nuclide, nuclear isomer. यानी कि isotope क्या है, isobar क्या है, आइसोटोन्स क्या है, nuclide क्या है, Nuclear isomer क्या है, सबके बारे में आपको थोड़ा-थोड़ा डेफिनेशन देना है एग्जाम्पल के साथ। तो आइसोटोप्स के बारे में आते हैं, बात करते हैं ये क्या है। The species which have different atomic masses number but same atomic number are called isotope. यानी कि ऐसे स्पीसीज एलिमेंट के जो कि उनका एटॉमिक मास अलग-अलग होता है लेकिन उनके एटॉमिक नंबर यानी परमाणु संख्या एक होती है, उसे आइसोटोप्स कहते हैं। इनके एग्जाम्पल जैसे कि और भी एलिमेंट के हैं, यहाँ पर पीबी का एग्जाम्पल दिया गया यानी लीड का, तो पीबी ऊपर में लिखा हुआ 206, ऊपर जो लिखा रहता है वो एटॉमिक मास होता है और नीचे जो लिखा रहता है वो एटॉमिक नंबर होता है। तो पीबी का देखिए यहाँ एटॉमिक मास जो है वो 206 है, नीचे एटॉमिक नंबर 82 है। दूसरा पीबी का एटॉमिक मास चेंज हो गया 207 और नीचे एटॉमिक नंबर जैसा है वैसे ही रहा 82। और तीसरा पीबी जिसका एटॉमिक मास 208 है लेकिन इसका एटॉमिक नंबर 82 है। तो इस तरह के जो एलिमेंट है जिनका एटॉमिक मास अलग-अलग होता है लेकिन इनके एटॉमिक नंबर यानी कि परमाणु संख्या एक होती है, इसे हम लोग isotope कहते हैं। अब बारी है जानने की आइसोबार्स के बारे में। The atom of different elements having different atomic numbers and same atomic masses number are called isobar. Example C six fourteen and seven fourteen, यानी कि ऐसे एलिमेंट जिनके एटॉमिक नंबर यानी कि उनका एटॉमिक नंबर अलग-अलग होता है लेकिन उनके एटॉमिक मास सेम रहते हैं, उसे हम लोग isobar कहते हैं। एग्जाम्पल के रूप में आप देख सकते हैं कार्बन और नाइट्रोजन। कार्बन के ऊपर में देखिए 14 लिखा है, नीचे 6 लिखा है, इसका मतलब कार्बन का जो है एटॉमिक मास जो है वो 14 है और एटॉमिक नंबर 6 है। वहीं नाइट्रोजन का भी एटॉमिक मास 14 है लेकिन एटॉमिक नंबर 7 है। तो यहाँ पर कार्बन और नाइट्रोजन के एटॉमिक मास एक जैसे होने के कारण इनको isobar के ग्रुप में रखा गया है। आइए अब बारी है आइसोटोन्स को पहचानने की। आइसोटोन्स क्या होते हैं? Atomic species having same number of neutrons but different number, different mass number are called isotone. यानी कि isotone ऐसे एटॉमिक स्पीसीज हैं जिनका न्यूट्रॉन्स एक जैसा होता है, यानी उनके न्यूक्लियस में न्यूट्रॉन्स की संख्या एक जैसी होती है लेकिन उनके मास नंबर अलग-अलग होते हैं। इसे, इसे ही हम कहते हैं आइसोटोन्स। और उसके बाद बात आती है nuclide के बारे में। Nuclide क्या होते हैं? Nuclide is the species of atom characterised by constitution of the nucleus in the particular by the number of proton and neutron in the nucleus. यानी कि ऐसे पदार्थ या ऐसे एलिमेंट जिनके न्यूक्लियस की पहचान उनके नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन से की जाती है उसे nuclide कहा जाता है। और उसके बाद आती है Nuclear isomer के बारे में। Atom of the same element having same atomic number and same atomic mass number but differ in radioactive property are called nuclear isomer. यानी कि ऐसे एलिमेंट जिनका एटॉमिक नंबर भी सेम होता है और एटॉमिक मास भी सेम होता है लेकिन उनके radioactive प्रॉपर्टी अलग-अलग होती है, वैसे एलिमेंट को Nuclear isomer कहा जाता है। तो इन सब के डेफिनेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप जरूर देख लें। तो हम लोगों ने अभी तक दो क्वेश्चन कर लिया, एक है define radioactivity और उसके टाइप्स, और दूसरा definition of isotope, isobar, isotone, nuclide, nuclear और आइसोमर। अब बारी है हमारे तीसरे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में जानने की। हमारा तीसरा क्वेश्चन यह है कि give compare the property of alpha beta gamma radiation. तो यानी आपको alpha beta gamma radiation के डिफरेंसेस लिखने हैं इनके प्रॉपर्टी के आधार पर। इन तीनों के बीच में पहला डिफरेंसेस ये है कि जब किसी एलिमेंट से अल्फा पार्टिकल निकलती है तो उसका एटॉमिक नंबर दो डिक्रीज हो जाता है और उसका मास नंबर चार डिक्रीज हो जाता है। यानी किसी एलिमेंट से अगर अल्फा पार्टिकल निकल रही है तो उसका एटॉमिक नंबर भी डिक्रीज होगा और एटॉमिक मास भी डिक्रीज होगा। एटॉमिक नंबर दो डिक्रीज होता है और एटॉमिक मास जो है वो चार डिक्रीज होता है। वहीं अगर बीटा पार्टिकल की बात की जाए तो जब किसी एलिमेंट से बीटा पार्टिकल निकलता है तो उसका एटॉमिक नंबर इंक्रीज करता है। कितना इंक्रीज करता है? वन, और उसका मास नंबर में कोई फर्क नहीं पड़ता, वो एज it is same रहता है। गामा पार्टिकल की बात की जाए तो जब किसी एलिमेंट से गामा पार्टिकल का रेडिएशन होता है तो उनके एटॉमिक मास और एटॉमिक नंबर पर कोई फर्क नहीं पड़ता। अब बात करते हैं दूसरे डिफरेंसेस के बारे में। पार्टिकल पॉजिटिवली चार्ज होते हैं, वहीं बीटा पार्टिकल निगेटिवली चार्ज होते हैं। यह थोड़ा करेक्ट कर लीजिएगा, बाय मिस्टेक पॉजिटिवली ऊपर में लिखा है, but beta particle negatively charge होते हैं और गामा पार्टिकल में कोई चार्ज नहीं होता, लेकिन ये एनर्जी इमिट करते हैं। तीसरे डिफरेंसेस की बात की जाए तो they have low penetration capacity. Penetration का मतलब होता है भेदन क्षमता, यानी जब किसी पदार्थ में इसको गुजारेंगे तो अल्फा पार्टिकल का जो पेनिट्रेशन कैपेसिटी है यानी भेदने की क्षमता है वो बीटा और गामा पार्टिकल के मुकाबले कम होती है।
बीटा पार्टिकल का पेनिट्रेशन कैपेसिटी अल्फा पार्टिकल के मुकाबले ज़्यादा होता है। वहीं गामा पार्टिकल की पेनिट्रेशन कैपेसिटी यानी कि भेदन क्षमता सबसे ज़्यादा होती है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको दे दिए, बस आप लाइक करके, कमेंट करके और अपने दोस्तों के बीच शेयर करके अपना दायित्व निभाइए और मुझे ढेर सारा प्यार दीजिए ताकि आगे की वीडियो मैं और अच्छे तरीके से बना सकूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.